सबका स्वागत है। कल अटल जी की जयंती है, जन्मतिथि है और इसलिए दो नए परियोजनाएँ शुरू हो रही है। पहली स्कीम है अटल जल। आप सबको पता है कि देश में बासठ फीसदी इरिगेशन भूजल से होता है और पानी की सुविधा खासकर ग्रामीण इलाकों में पचासी फीसदी भूजल से होती है। इस भूजल का ठीक तरह से प्रबंधन हो, कार्यक्षमता उसकी बढ़े, उसका उपयोग ज्यादा हो, इसके लिए ये अटल जल मिशन, अटल जल ये कार्यक्रम तैयार किया है। आज उसको मान्यता दी गई। उसके लिए 6000 करोड़ रुपए का प्रबंध किया गया है। 3000 करोड़ रुपए वर्ल्ड बैंक से मिलेंगे, 3000 करोड़ भारत सरकार देगी। जिन राज्यों को अभी शुरुआत में ये मिल रहा है वो उनको पूरी ग्रांट है और इसमें मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा, राजस्थान एवं उत्तर प्रदेश, इतने सात प्रदेशों के 8350 गाँव उसमें निश्चित हुए हैं। इन गाँवों के सभी लोगों के और किसानों के साथ मिलकर ये कार्यक्रम बनेगा और उनका पार्टिसिपेशन ये इसका मुख्य प्राण है, सहयोग जनता का। और इसमें लोगों को, क्योंकि वर्ल्ड बैंक के प्रोजेक्ट पर मैंने भी एक काम किया था पुणे में, तो लोगों में जनजागृति पैदा हो, उनको कैपेसिटी बिल्डिंग हो और पानी का अच्छा ज्यादा उपयोग हो, उस पर ज्यादा निगरानी हो, उसका ढंग से बजट बने और एक पानी की सुरक्षा तैयार हो उस गाँव के लिए और उसका किफायती उपयोग हो, ये उसका उद्देश्य है। अब आते हैं हम सेंसस और एनपीआर पे। ऐसा है, भारत में अभी ब्रिटिश जमाने से देश के जनसंख्या का सेंसस होता है, जनगणना होती है। इस जनगणना में ब्रिटिश जमाने में आजादी के पहले आठ हुए थे, आजादी के बाद सात हुए, यह अब आठवां यानी कुल मिला के सोलहवीं जनगणना हो रही है। इसमें सभी लोगों की गिनती, ये मुद्दा होता है। इस बार आने वाले यानी 2020 के अप्रैल से सितंबर तक छह महीने ये काम चलेगा। लाखों लोग इसमें शामिल होंगे, वो घर घर जाएंगे। और फरवरी 21 में, 2021 में इसमें हेड काउंट भी होता है। इस बार टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए ये प्रक्रिया आसान बनाई है। हर बार आपको भी अनुभव होगा कि जनगणना का आपके घर में फॉर्म आता है तो वो इतना लंबा होता है कि वो भरने में घंटा डेढ़ घंटा लगता है। अब इसका ऐप तैयार किया है और इसलिए ऐप पर जो आप भरोगे वो मंजूर होगा।